तो आपको पता है कि मोड आपने परा था कि आप 9 लास में परेते कि मोड इपिटेशन आप दे फ्रिक्वेंसी इस कॉल एजे मोड जसे एक्जामपल हमें यह दि लेते हैं एक्जामपल में आपको एक 50 24 26 30 50 35 26 दिया हुआ है इसका मोर क्या है कैसे 50 जैसे कि में 50 है 50 कितने टाइम यह वान टू तो थ्री जाओ गया थ्री टैम ट्वंटी फार देखे 24 एक ही टाइम आए है 26 आपका टू टाइम आए देखे 26 आपका कितने टाइम है 20 टाइम आया है 30 आपका वन टाइम ए 35 आपका वन टाइम तो जादा टाइम रिपुटेशन कोन हुआ है तो 50 हुआ है यानि इसका मोर क्या हो जाएगा जै इकल टू आपका 50 आ जाएगा ठीक है अब हम बनेंगे continuous function के लिए continuous function के लिए क्या है z equal to l plus f1 minus f0 upon 2 f1 minus f0 minus f2 into h जहां l क्या है l आपका lower limit है f1 क्या है maximum frequency है f0 क्या है before frequency of maximum इसके ठीक पहले वाला जहां आपका maximum frequency आता है जहां आपका maximum frequency आता है उसके ठीक पहले वाला जो होगा, फ0 होगा f2 क्या होगा the after frequency of maximum यानिकी какая okay f1 के ठीक पहले वाला आपका f0 और ف1 के ठीक बाद आपका f2 h क्या है class interval यह फर्मूला याद रखेंगे कि continuous function के लिए z equal to l plus f1 minus f0 upon 2f1 minus f0 minus f2 whole into h h आपका class interval indicate करता है h कैसे निकालेंगे upon limit minus lower limit ठीक है ओके ठीक है जेड इंडिकेट आपका mode का करता है चलिए एक example देते हैं example में आपको यहाँ पे class interval दिया है 5, 5 to 15, 15 to 25, 25 to 35, 35 to 45, 45 to 55 and 55 to 65 आपको f1 दिया है यह 6, 11, 21, 23, 14 and 55 आप सबसे पहले देखिए कि frequency में यह पूरे frequency में किसकी value ज़्यादा है तो यह क्या है देखिए आपकी हो गई जिसकी value ज़्यादा होगी वो हो गई f1 यानि कि यह value आपकी क्या हो गई f1 हो गई ठीक है मैंने आपको बताया था f0 कौन होती है f0 आपका ठीक पहले वाला इसका आर्थ नहीं कि 20 यहाँ पे 21 है इस ओके लेकिन इसका आर्थ नहीं कि ठीक पहले वाला ही f1 होना चाहिए ठीक है और इसके बाद ठीक बाद वाला क्या होगा आपका f2 होगा यानि f1 हो गया आपका कितना 23 f0 हो गया कितना f0 हो गया आपका f0 हो गया आपका 21 और f2 कितना हो गया 14 अब ul-l f1 के सामने देखो यह class interval है तो क्या हो जाएगा 45-35 यानिकी 10 इसका lower limit क्या है इसका lower limit है 35 lower limit 35 अब value put कर दो l की value हो गयी 35 है ना l की value कितनी हो गयी 35 plus f1 कितना है आपका f1 है 23 minus 21 क्योंकि f0 की value 21 है 2 into 23 क्योंकि f1 की value 23 है value put कर देना है आपको 21 minus 14 into 10 into 10 अब इसको क्या कर देना है solution करना है solution कैसे होगा तो देखिए 35 plus 23 minus 21 2 46 minus 35 into 10 35 plus 2 upon 11 इसको इसको multiply नहीं करेंगे यह plus है जब तक इसका procedure नहीं होगा तब तक आगे कुछ नहीं करेंगे 20 upon 11 क्या जाएगा 35 प्लस 1.8 something आएगा तो यह हो गया 36.8 Z की value ठीक है 36.8 Z की value कुछ नहीं करना easy है दो मां के topic में आता है यह question तो हमको पहले देखना क्या है कि कौन सा frequency आपका सबसे ज़्यादा है तो आपका सबसे frequency ज़्यादा F1 उसके ठीक पहले ठीक है ठीक पहले F0 ठीक बाद उसका F2 maximum frequency के सामने क्लास interval लेलो और उसका जो छोटा वाला होगा वो lower limit हो जाएगा आपका और उसके बाद क्या कर देना है सभी value आपको put value पता हो जाएगी तो value क्या कर देनी है आपको put कर देनी है आपको answer आजाएगा समझ्या आया तो जिला इसी तरह दुसरा example भी देखते हैं हम लोग दुसरा example हम देखते हैं कि इसी तरह आपको expenditure in class interval continuous function में दिया हुआ है और number of family आपको दिया है that's a frequency इसको हम बोलते है फ्रिक्वेंसी तो अब frequency में सबसे ज़्यादा कौन सा frequency है सबसे ज़्यादा frequency यह रहा यह क्या हो गया F1 इसके ठीक ऊपर वाला आपका F0 और ठीक बाद वाला आपका F2 ठीक है यह रखेंगे आप ऐसा नहीं किजिएगा 33 है तो आपका क्या हो गया F1 क्या हो गया F1 हो गया 40 F0 क्या हो गया आपका F0 हो गया आपका 24 और F2 क्या हो गया आपका 33 ठीक है अब class interval maximum frequency इसका maximum frequency क्या है तो क्या हो जाएगा 2000-1500 इक्वल टू कितना हो जाएगा 500 हो जाएगा यह इसकी क्या हो जाएगा class interval तो lower limit क्या होगा lower limit lower limit इसका ही देखने का maximum frequency वाला ही कितना हो जाएगा 1500 अब क्या ख़रना है value रखो आपके पास सब की value दी हुई है किसकी value दी हुई है आपकी पास L की value दी हुई है है ना L की value दी है L की value कितनी है यह आपकी 1500 है F1 कितना है आपका F1 दिया है आपको 40 दिया है F0 कितना है 24 2 into F1 40 40 माइनस F0 कितना है आपके F0 दिया है 24 F2 कितना है 33 into H500 ठीक है अब क्या करना है आपको आपको क्या करना है 1500 प्लस 16 अपन 80 माइनस 57 into 500 तो 1500 प्लस आप उपर कर दीजे 8000 हो जाएगा और ये कितना हो जाएगा आपका 23 अब इसको डिवाइड कर दीजे तो डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपका 23 से डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा आपका करके देखिए एक बार 23 8000 यानि 23 324 3 चलिए 69 वन वन जीरो 23 4 जा ठीक है 8 और 1 कितना आजाएगा ये 180 है तो ये आजाएगा आपका 180 है तो 6 8 7 आएगा 7 3 जा 21 7 टू जा पॉंड़े 161 9 7 में से 6 गया 1 190 तो 190 कितना आएगा आपका एप्रोक्सिमेटली 8 आ जाएगा तो ये निए 1500 प्लस 347.8 यानि कि 18 अब एट किजिए 1847.8 ये आपका जैड ओके है इस प्रकार से आपको कैल्कुलेशन करना है ठीक है ना किवागा पैना है इस प्रकार टू जा कि अएगा किवान एट वाइब a भाकार पो ये जाब कि और पीजिए पया है तो ये जाएगा है जार का जादीली तो एकार रहे वागादाण